शनिवार को दो मैच खेले जाने हैं जो पहला मुकाबला होगा वो पंजाब और कोलकाता के बीच में खेला जाएगा जो की मोहाली में होगा और दूसरा मुकाबला लखनव और दिल्ली के बीच जो है वो लखनव में ये मुकाबला खेला जाएगा तो आज जो है ये दो मुक इसीवार को दो मैच ख़िले जाने है उसमें से पहला मैच पैजाब और कोलकाता के बीच में है P mijलान की टीम के कप्तारी सीहर। कुलकाता के लिए मिटीश रानल को मताल कहा रानल की घुए आपकर्वान के दोनी अपन रियू यहां करने हैं बाक करें के लिए Corporate कोलकाता का पल्रा भारी हम कह सकते हैं इस लिहाज से क्योंकि कोलकाता में बहुत एक्सपिरियेंस्ट प्लेयर हैं और पंजाब का पूरा टीम है पंजाब की पूरी टीम जो है नई दिखाए दे रही है और कोई वैसा बड़ा चहरा नहीं है हलाकि सिखर दवान को हटा दे तो कोई वैसा बड़ा चहरा नहीं है जिसके बलबूते जो टीम यह कह सकते हैं कि जीत हासिल कर सके तो लुब यह कह सकता है कि पंजाब का जो है टीम में उतना जो कह सकते हैं कि मैनेज़बल टीम होना चाहिए वो टीम ने दिखा लेगा अगर जो सबसे मेहंगे खिलाड़ी हैं साम करन उनके बारे में आप क्या कहेंगे वो भी खेलेंगे देगे साम करन की अभी मौजुदा फर्म की बात कर ले पिछले जो बंगलादेश से सीरीज हुआ तो उसमें साम करन का उतना प्रभाव नहीं दिखा वो काफी प्रभाव छोड़ अभी सफल नहीं दिख पाए हैं तो उनका फॉर्म से थोड़ा आमना सामना दिख रहा है वो यह कह सकते हैं तो साम करन पर नजर रहेगी लेकिन मुझे नहीं लगता है कि साम करन अभी जो है सुरवाती दोर में अपना जो छाप है वो छोड़ पाएंगे साम करन को मैं जहां तक देख पाता हूँ नई गेंद के साथ वो गेंद को स्विंग कराते हैं तो अगर नई गेंद में वो विकेट निकाल लेते हैं तो वो जो है पंजाब को फायदा पहुचा सकता है बाद में उन्हें परेशानी होगी इंडियन कंडिशन में या सब कॉ आस्ट्रेलिया में वो बने थे प्लेयर आप दे सीरिस T20 वर्ल्ड कॉप में और वही वज़ा है कि उन्हें इतनी भारी रकम दी गई है लेकिन मुझे लगता है कि वो शुरुवाती ओवर में ज्यादा एफेक्टिव साबित हो सकते हैं इसके अलावा बाद में वो अपने स्ल बाबे के खिलारी हैं T20 विशकप में उन्होंने शाद़ार प्रदर्शन किया था उनसे भी उम्मीद है होंगी चुब मैं एक चीज़ देखना चाहता हूँ चुकि देखें यह जो फ्रेंचाइजी लीग हो रहा है तो हम जब अल्टिमेटली देखते हैं तो टीम इंडिया के कॉइंट अब व्यू से भी देखने की कोशिश करते हैं और मेरी नजर अगर किसी पर होगी तो वो अर्शदीब पर होगी अर्शदीब में स्विंग करने की शमता है और अगर अर्शदीब और करन शुरुआत में गेन को स्विंग करा पाने में सफल रहे और कुलकाता को इनिशियल जटके दे दिये तो पंजाब के लिए चांस बन सकता है नहीं तो मुश्किल होगी देखे अरसदीब और सैम करन इसे मैंने बोला अगर सैम करन अपने फॉर्म में लोड जाते हैं और गेंदबाजी इस चरह से उनका लाइन और लेंथ है उस पे बरकरार रहते हैं तो असदीब और करन की जोड़ी किसी भी टीम को मुश्किल में डाल सकते हैं और इसके साथ उनको साथ देने के लिए एलिस भी होंगे जो अस्टेलिया ही तेज गेंदबाज हैं उन्होंने बैटर्स को परिशानी हो सकती है क्योंकि हम देखें तो राहुल चाहर सिकंदर रजा ये सब सपोर्ट करने के लिए वहां रहेंगे अलिस की बात करें तेज गेंदबाज है और करन की बात करें तो तेज करते हैं लेकिन साथ में स्विंग भी करते हैं और सेम अगर हम बात कर ले आशदीब सिंग के तो आशदीब सिंग तेज करते हैं लेकिन वो कभी कभी स्विंग भी दाल देते हैं नी देखिए आशदीब के साथ जो अच्छे बात है अगर तीनों गेंदबाजों की तुलना करू अगर पंजाब के ही तो मुझे अर्शिदीब तीनों पर भारी दिखते हैं इसलिए भारी देखते हैं क्योंकि वो नई गेन के साथ स्विंग तो करा ही लेते हैं लेकिन डेथ होवर्स में उनके पास यॉर्कर्स भी हैं और साथ में स्लोर डिलिवरे भी वो मिक्स अप करते हैं तो इस तरह से अगर मैं तीनों के इन बाज़ों में देखूं तो मुझे अर्शिदीब का पलड़ा भारी दिखाई देता है खर हम इस चीज़ को आगे छोड़ते हैं और हम अगर कोलकाता की बात करें तो बहुत बैलेंस टीम मुझे डिखती है क्योंकि आप वहाँ पर देखते हैं कि आंद्रे रसल जैसा खिलाड़ी है सुनील नरेन जो हमेशा से उनके लिए प्रदर्शन करता रहा है और सबसे दिल्चस्प है कि न सिर्फ अपनी बालिंग से बलकि बैटिंग से भी उन्होंने कोलकाता को बहुत सारे मैच जिताएं है इसके अलावा लॉकी फर्ग्यूसन है टीम साउदी है शाडूल ठाकूर है तो उमेश यादाओं है मिस्ट्री वालर वरून चकरवर्ती है तो नाम बड़े बड़े है इसमें एक और बड़ा जो डोमेश्टिक चेहरा है एन जग्दीशन उनका भी नाम जुड़ गया है क्योंकि रंजी में उन्होंने लगतार साथ संचुरी मारे थी रिकोर्ड तोड़ा था और जिसमें एक डबल संचुरी भी सामिल था तो हम उमीद करें कि जग्दीशन को मौका मिले चुकि ये भी चीज़ देखनी हुए कि लिटन दास भी टीम में है तो विकट कीपर की भूमी का किसे दी जाती है ये देखना भी दिल्चस्प होगा और लिटन दास भी काफी फर्म में है पिछले अगर सीरीज की बात कर ले तो लिटन दास ने हाई स्कोर किया है मैन अब दास सीरीज लिया है मैन अब दास मैच लिया है तो लिटन दास जो है अपने जिस तरह से कहा कि बहुत मजबूट टीम देख रही है को बिलकुल कह सकते है कि पंजाब के उपर कॉलकाता का जो टीम है वो पूरी तरह से भारी रहेंगे तो कॉलकाता की टीम हाविर रह सकती है पंजाब की टीम पे लेकिन आपको बता देंगे पंजाब टीम के कप्तान शिखर दावा ने और उन्हें भी बहुत कुछ साबित करना है तो ये भी देखना और कई बार मैंने देखा है कि कागस पर जो टीमे मजबूत होती है कई बार मैदान पर जो है वो उस तरह से नहीं दिखती है और क्रिकेट एक ऐसा खेल है निरज जिसमें दिन विशेश का बड़ा महात तो होता है और खास करके इस छोटे फार्मेट में टीटी फार्मेट में जहां कुछ एक ओवर ही पूरे मैच का जो नक्षा होता है वो बदल देते हैं नए चीज भी हम लोगों देखने को मिल सकता है क्योंकि दोनों और से नए ने कप्तान है नितेश राना पहली बार कोलकाता से कप्तानी कर रहे हैं सिखरदावन पहली बार पंजाब से कप्तानी कर रहे हैं तो कुछ नया फेर बदल देखने को मिल सकता है कुछ एक्स्पेरिमेंट भी करने को ये भी देखना है कि क्या कुछ कप्तानी में चुकि हमने शिखादवन को टीम इंडिया की कप्तानी करते तो देखा है जिसमें उन्होंने अपने आपको सावित भी किया है नितेश राना के लिए ये बड़ी चुनाती होगी हलाके नितेश राना ने कहा कि मैं अपने स्टाइल की कप्तानी करूँगा तो ये confidence तो उनमें दिखता है तो कूलकाता की टीम पंजाब पर हावी रह सकते है वैसे क्या होता है ये मैच के बाद ही पता चलेगा अभी के लिए इतना ही इजाज़त दे नमस्कार टॉप टेक्सिमिन जो जोड़े त छोड़े नहीं मजबूती ही हमारी पहचान चार धामों में से एक रामेश्वर धाम सहित तिरुपति बालाजी, कन्याकुमारी, मदुरै, मामिनाक्षी देवी और श्री मलिकार्जुन जोतरलिंका जारखन में सबसे कम दर पर सब परिवार दर्शन लाप का आनुपम अमसर संपर्क करें माकामा ख्या धार्मिक रेल यात्रा केश्री नर्सिंग हों, तहला तला, पिसका मोड, राची